Hello friends, welcome to Exam Topper. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम static gk के इंपॉर्टेंट टॉप थर्टी एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये static gk की सीरीज़ का पार्ट ट्वेंटी टू है। static gk से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो कि आपके आने वाले railway ntpc, group d, Ssc, CGL, CHSL, MTS bank और आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है या आपको ये सभी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे। ये क्वेश्चन और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। static gk का ट्वेंटी टू वीडियो है, तो आइए शुरू करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ अवस्थित है? तो दोस्तों बताइए कहाँ पे है अवस्थित? वह है कलपक्कम में स्थित। ठीक है दोस्तों, इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र जो है दोस्तों, अगर इसकी बात करें स्थापना की तो नाइनटीन सेवेंटी वन में इसकी स्थापना हुई थी। और उद्देश्य क्या है इसका? तो देश में सोडियम शीतित द्रुत प्रजनक रिएक्टर और संबद्ध इंजन जो है चक्र सुविधा प्रौद्योगिकी को स्थापित करने की दिशा में मुख्य उद्देश्य व्यापक अनेक शास्त्र विधाओं का वैज्ञानिक अनुसंधान और प्रगति अभियांत्रिकी विकास कार्यक्रम को संचालित करना है। और दोस्तों अगर हम बात करें इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र की, तो दोस्तों ये जो है भारत के परमाणु, प्रमुख परमाणु अनुसंधान केंद्रों में से एक है। और दोस्तों ये क्या है, मैंने आपको बताया स्थापना हुई है सेवनटीन, नाइनटीन सेवेंटी वन में फास्ट ब्रीडर टेक्नोलॉजी के अनुसंधान और विकास के लिए चेन्नई के कालपक्कम में। ठीक है, और दोस्तों इसका जो नाम है संक्षिप्त वह है दोस्तों Indira Gandhi centre for atomic research, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय नौसेना के अध्यक्ष के पद को क्या कहते हैं? तो दोस्तों वह कहलाता है एडमिरल। इसके अलावा दोस्तों बात करें वर्तमान में जो भारत के नौसेना अध्यक्ष हैं तो उनका नाम है दोस्तों एडमिरल करमवीर सिंह, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता दर वाला राज्य कौन सा है? तो दोस्तों वह है केरल। ठीक है, परसेंटेज में अगर केरल की बात करें तो दोस्तों ये है ninety three point one percent. ठीक है, इसके अलावा दोस्तों फर्स्ट इसमें दिया हुआ है गोवा जो कि है eighty seven point forty percent. Mizoram की अगर बात करें तो दोस्तों मिजोरम कौन से स्थान पे है? Ninety one point fifty eight percent. Last है त्रिपुरा जो कि है ninety three point nine one percent, ninety one percent. ठीक है, हमारा फोर्थ क्वेश्चन है दोस्तों, ट्विटर किसने संस्थापित किया था? बताइए किसने की थी ट्विटर की स्थापना? तो दोस्तों वह है इवान विलियम्स। ओके, हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है दोस्तों, चिकित्सक दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो दोस्तों वह सेलिब्रेट होता है फर्स्ट जुलाई को, ठीक है। दोस्तों भारत में जो है हर वर्ष एक जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया जाता है और इस दिन को मनाने का जो मुख्य उद्देश्य है वह है दोस्तों डॉक्टरों को उनके अमूल्य योगदान के लिए सम्मान दिया जाना, ठीक है। और भारत सरकार ने जो है सबसे पहले नेशनल डॉक्टर डे कब मनाया था? 1991 में। ओके दोस्तों, बात करें अगर हम 11 जुलाई की, तो 11 जुलाई को कौन सा दिवस मनाते हैं? वह है विश्व जनसंख्या दिवस। नेक्स्ट है दोस्तों इसमें 12 जुलाई, 12 जुलाई को सेलिब्रेट किया जाता है राष्ट्रीय सादगी दिवस, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कथकली नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों वह रिलेटेड है केरल से, ठीक है। बात करें दोस्तों अगर केरल की, तो केरल की कैपिटल क्या है? वह है दोस्तों तिरुवनंतपुरम। गवर्नर है यहाँ के आरिफ मोहम्मद खान और सीएम की अगर बात करें तो दोस्तों उनका नाम है पिनराई विजयन। इसके अलावा दोस्तों ये जो राज्य है इसकी लैंग्वेज कौन सी है ऑफिशियल? वह है मलयालम। और दोस्तों इस राज्य का गठन हुआ था एक नवंबर 1956 को। सह्याद्री पर्वत श्रृंखलाएं जो है केरल में स्थित है और केरल का जो राज्य उत्सव है दोस्तों उसका नाम है ओनम। इसके अलावा दोस्तों प्रतिवर्ष एक नवंबर को जो है यहाँ पे केरल स्थापना दिवस मनाया जाता है। और पेरियार नेशनल पार्क, वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य, साइलेंट वैली नेशनल पार्क, ठीक है, यहाँ पे क्या है केरल में स्थित है। और इसके अलावा दोस्तों इसको जो है गॉड्स ऑफ कंट्री के नाम से भी जाना जाता है। बात कर रहे हैं हम दोस्तों केरल की, तो मैंने आपको अभी बताया था सबसे साक्षर वाला राज्य भी क्या है, केरल है, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रेलवे के दूरसंचार विंग रेलटेल के साथ साझेदारी में गूगल ने डैश रेलवे स्टेशन पर पहली बार सार्वजनिक वाईफाई सेवा शुरू की। तो बताइए कौन सा है वह? वह दोस्तों बेंगलुरु सिटी रेलवे स्टेशन, याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो Exam Topper को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हमारा एट्थ क्वेश्चन है दोस्तों, तीरंदाजी के लिए राजीव गांधी खेल रत्न ना प्राप्त करने वाला निम्न में से कौन है? बताइए इनमें से कौन है जिसको तीरंदाजी के लिए राजीव गांधी खेल रत्न नहीं मिला? तो दोस्तों उनका नाम क्या है? पी गोपीचंद। इसके अलावा अंजलि वेद पाठक भागवत, गगन नारंग, अभिनव बिंद्रा, ये सब दोस्तों सम्मानित किए जा चुके हैं राजीव गांधी खेल रत्न से। ओके, हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एस ई बी आई यानी कि सेबी से क्या तात्पर्य है? फुल फॉर्म बतानी है क्या होती है? वह दोस्तों securities and exchange board of India, ठीक है। दोस्तों सेबी जो है ये क्या है? शेयर बाजार का सर्वोच्च संस्था है। इसके अलावा दोस्तों ये क्या है? गैर संवैधानिक संस्था। और इसकी स्थापना की बात करें तो दोस्तों 12 अप्रैल 1988 को जो है इसकी स्थापना की गई थी। इसके अलावा दोस्तों 30 जनवरी उन्नीस को सेबी को क्या हुआ था, वैधानिक दर्जा दिया गया था। और सेबी जो है संशोधन एक्ट द्वारा सेबी को शेयर बाजार का मान्यता देने का भी अधिकार दिया गया। और दोस्तों इसकी जो स्थापना है दामोदर समिति की संस्तुति पर की गई थी, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जापान के अधिकांश नगर तटीय भागों के निकट ही स्थित हैं, क्योंकि क्योंकि दोस्तों जापान क्या है, एक द्वीपीय देश है, विदेशों से आयात निर्यात में सुविधा रहती है, मैदानी पट्टियां तट के निकट ही हैं क्योंकि अंतर्देशीय भाग जो है पहाड़ी है, यानी कि उपरोक्त सभी कारण, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, किस वर्ष में भारत ने पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों की मेज़बानी की थी? तो दोस्तों वह है 2010 में, ठीक है। 2010 जो है राष्ट्रमंडल खेल 19वें राष्ट्रमंडल खेल थे, जिनका आयोजन जो है भारत की राजधानी नई दिल्ली में 3 से लेकर 14 अक्टूबर 2010 में किया गया था। और दिल्ली में इससे पहले दोस्तों यानी कि 1951 और 1982 में एशियाई खेल भी आयोजित किए जा चुके हैं। इसके अलावा दोस्तों 2010 जो है राष्ट्रमंडल खेल का उद्घाटन समारोह जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में हुआ था। और इन खेलों का जो आयोजन है भारत में पहली बार और उन्नीस सौ अट्ठानवे में कुआलालंपुर मलेशिया के बाद एशिया में दूसरी बार हुआ। ओके दोस्तों, हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के किस क्षेत्र को छोटा तिब्बत कहा गया है? तो दोस्तों वह है लद्दाख, ठीक है। दोस्तों इसे क्या, इसे छोटा तिब्बत क्यों कहा गया अगर आपसे पूछा जाए, क्योंकि दोस्तों ये तिब्बती संस्कृति से बहुत अधिक प्रभावित है, इसलिए भारत के क्षेत्र को यानी कि लद्दाख को छोटा तिब्बत कहा गया है। ओके, हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? पहले भारतीय कौन थे, नाम बताइए नोबेल पुरस्कार जीतने वाले। तो दोस्तों वह है रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। रविंद्रनाथ टैगोर जो है पहले भारतीय थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला। अगर बात करें इन्हें ये पुरस्कार कब दिया गया था, तो दोस्तों इनको दिया गया था 1913 में। ये अगर पूछा जाए कि क्यों दिया गया था, किस फील्ड में दिया गया था, तो उनकी कविताओं की पुस्तक जो की थी गीतांजलि, उनके लिए जो है उन्हें दोस्तों साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों हम सीवी रमन की, तो सीवी रमन को जो है किस लिए दिया गया था? प्रकाश के क्षेत्र में अपने उत्कृष्ट कार्य के लिए। कब दिया गया था? 1930 में दिया गया था, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, टिहरी बांध परियोजना में निर्मित जलाशय का नाम क्या है? तो वह है स्वामी रामतीर्थ सागर, ठीक है।
टिहरी बांध टिहरी विकास परियोजना जो है एक प्राथमिक बांध है जो उत्तराखंड राज्य के टिहरी जिले में स्थित है और इसे जो है स्वामी रामतीर्थ सागर बांध भी कहते हैं। दोस्तों ये जो बांध है हिमालय के दो महत्वपूर्ण नदियों पर बना है, जिनमें से एक गंगा नदी की प्रमुख सहयोगी नदी भगीरथी और दूसरी भिलांगना नदी है, जिनके संगम पर इसे बनाया गया है। याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पोस्ट ऑफिस के लेखक कौन है? तो दोस्तों उनका नाम है रविंद्रनाथ टैगोर। ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अभिनव बिंद्रा किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों मैंने आपको बताया वह है निशानेबाज। ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की पहली थ्री डी एनिमेशन फिल्म यानी कि दिल्ली सफारी किसके द्वारा निर्देशित की गई? बताइए इसके निर्देशक कौन है? तो वह है निखिल आडवाणी। याद रखिएगा। हमारा 18 क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी का अंतिम स्वर्ग किस द्वीप को कहा जाता है? तो दोस्तों वह कहलाता है इंडोनेशिया। ओके। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सुअरों को मानव रिहायशी क्षेत्रों से दूर रखना किसके उन्मूलन में सहायक है? तो दोस्तों वह है जापानी एनसेफेलाइटिस की। ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मेमोरी क्षमता के माप से संबंधित नहीं है, इनमें से कौन सा नहीं है बताइए? तो वह है एच बी। इसके अलावा G B, T B, M B जो है रिलेटेड है मेमोरी क्षमता से। ओके दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इग्नू की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों यह स्थापित हुआ था 1985 में। ओके। और दोस्तों ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए Exam Topper को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रतिवर्ष शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों वह सेलिब्रेट होता है 5 सितंबर को। ओके। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के राष्ट्रगान के रचयिता कौन है? बताइए किसने लिखा है? तो वह है दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर। याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व ठहाका दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों वह सेलिब्रेट होता है 10 जनवरी को। ठीक है। बात करें दोस्तों अगर हम 31 अक्टूबर की, तो इस दिन क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय एकता दिवस। ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र के नए सदस्य राज्य के रूप में शामिल किया जाने वाला नवीनतम देश कौन सा था?
तो दोस्तों वह है दक्षिण सूडान। ठीक है, सूडान जो है दोस्तों सबसे नया सदस्य देश है। इसमें सबसे नए सदस्य देश के रूप में जो है दक्षिणी सूडान 11 जुलाई 2011 को जोड़ा गया था और इसमें सभी ऐसे देश शामिल है जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त है। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र की जो संरचना है उसमें आम सभा के अलावा सुरक्षा परिषद, आर्थिक व सामाजिक परिषद, सचिवालय और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय शामिल है। याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, व्यास सम्मान किस क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है? तो वह दिया जाता है साहित्य के क्षेत्र में। ठीक है, व्यास सम्मान जो है वो दोस्तों बिरला फाउंडेशन द्वारा साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सुगम संगीत गायन शैली हैरी एक श्रृंगारिक रचना है, किससे है बताइए? तो वह है ब्रज क्षेत्र से। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एस वी सुनील किस किस खेल से संबंधित है? तो वह रिलेटेड है दोस्तों हॉकी से। ठीक है, एस वी सुनील जो कि है सोम सोमवार पेट विट्ठलाचार्य सुनील, ये एक हॉकी खिलाड़ी हैं जो भारत के लिए खेलते हैं। इसके अलावा 2012 के लंदन ओलंपिक के दौरान भारत का प्रतिनिधित्व किया था इन्होंने और 2014 राष्ट्रमंडल खेलों में उनका जो है रजत पदक उन्होंने जीता था। ठीक है दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एसीमेट्रिक डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन यानी कि एडीएसएल तकनीक है, बताइए किस प्रकार की है? तो वह है एक वायर डाटा संचार। ठीक है दोस्तों, ये जो है डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन तकनीक का एक रूप है और एक डाटा संचार तकनीक है जो एक पारंपरिक वॉइस वॉइस बैंड मॉडम की तुलना में तांबा टेलीफोन लाइनों पर तेज़ी से डाटा संचरण को सक्षम करती है। ठीक है दोस्तों, हमारा लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यह निम्न ताप के विभिन्न प्रयोगों और नियंत्रणों की अध्ययन करने वाला विज्ञान है, बताइए कौन कहलाता है? तो वह है क्रायोजेनिक्स। ठीक है, तो दोस्तों ये थे static gk के important top thirty MCQ most important question. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और Exam Topper को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।